असलाम अलेकूम, कैसे आप सब लोग उमीदा, आप सब लोग ठीक होंगे, यहाँ पर जी इतना अच्छा मोसम चल रहा था, इतना अच्छा मोसम एक दम से आया, काले बादल जागे थे, और ठंडी ठंडी हमाई आ रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं भी आपको दिखाऊँ, कि बहुत अच्छा मोसम आया है, और मैंने सोचा कि जटपटसी बिर्यानी बनते हैं, 30 मिनट बिर्यानी, जटपटसी वो भी मेरे स्टाइल में, तो जी फ्राइडे का दिन था तो मेरे घर में फ्राइडे को मस्च बर्यानी बनती है मेरे हस्बेंट को बहुत पसानला बर्यानी सबसे पहले जी कड़ाई में मैंने डाला था कोई आदा कपसा ओयल और सोरी मेरी डाटर मेरा पीछे मेरी नकल उतारी है कि जैसे मामा बोर री मैंने भी वैसा बोलना है जाए तो मैंने चार मीडियम साइज के प्यास डाले इसको अच्छे सरह से भूनेंगे फ्राइ करेंगे कि अ हुआ है है तो जी इसमें उसके बाद जid प्याज थोड़े से ब्राउणिष हो जाए है इसके बाद मैंने टमाटर डाले दो हम तो नहीं किया है, मैंने फ्रीज किया हुए थे, तो मैंने ऐसे ही काटके इसको डाल दिया और साथ ही मैंने चिकन डाला और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे, और फिर बाद में इसको कवर करके दस मिंट के लिए हम पकाएंगे मीडियम आँच पे, उसके बाद जीस में डा आएंगे, यहां पर जीज शिकन ने अपना पानी छोड़ दिया और हम इसको अच्छे से और बुनेंगे और दूसरे साइट पे मैंने चापलों का पानी बौईलोने के लिए रका, उसमें ने तो मैंने शापलों का पानी बाद आएंगे और दूसे साब़ों का पानी बुद्गरा मसाले डाले सारे जीरा, कलेंजी, दारशीनी चोटी लाची, बड़ी लाची साबत काली मिर्शे और लोंग डाला और मैंने उसको वाइल होने के लिए रख दिया और उसमें दो टेबल स्पून नुमक डाल के मैंने रख दिया इसके बाद जी सामिल करेंगे हाफ पैकेट के करीब शान का बंबे बिर्यानी मसाला और एक मेरे पैस पैकेट था उसमें थोड़ा सा ता तो मैंने दूसरे नए पैकेट मासे भी थोड़ा सा अइड कर लो तो हो पैकेट बन जाता है दो कप में मेरे अंदाजे के मताबे कि हाल पैकेट शान बुमे बिर्यानी का मसाला ये इनाफ होता है और फिर इसको डाल के इसको अच्छी तरह से बूनेंगे और फिर इसको भी कवर करके तकरीबन बीस से पंदरा से बीस मेंड के लिए हम इसको पकाएंगे मेरे एसको अच्छी का अच्छी काऊ है यहां पर जी आपने गरेवी का पानी अच्छे से ड्राइ करना है और दूसरे साइट पे पानी भी बॉइल हो गया था जावलोगा तो मैंने उसमें जावल एड कर लिया और उसको मैं एक कनी पे उतार लोगे ह्यां पर जी एक कनी पे उतार लिया थे इसके बाद मैं तहे लगाऊंगी और गरेवी का भी पानी बिल्कुल मैंने द्राय कर लिया था तो मैं इसको तहें लगा दूँगी और इसको 15-20 मिन के लिए दम पर रख दूँगे अच्छा आपको मेरी आज की रेसे भी आज की वीडियो अच्छी लगी होएगी प्लीज शेयर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें प्लीज बेल के आइकन को जूरूर प्रेस कर लेजेगा अज्क्योन अच्छा को चाना को जाएक एक करें लाइक करें और करें लाइक खाला है